घूमते हैं तो डर तो भाई सबको लगता है। Hello friends, welcome to in this YouTube channel. और आज का जो ब्लॉग है वो काफ़ी सिंपल होने वाला है। तो जैसे कि आपको मेरा बैकग्राउंड देख के ही पता चल रहा होगा कि मैं जो हूँ अभी हूँ खेतों में, और आज का जो ब्लॉग होने वाला है क्या वो इंटरेस्टिंग होने वाला है या नहीं, तो ये तो ब्लॉग में ही पता चल जाएगा। तो सबसे पहले जो मैं आपको बता दूं कि यहाँ से जो है पारसनाथ माउंटेन मेरे बैकग्राउंड में और किस तरह दिखता है, मैं पहले वो आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद वीडियो में आगे बढ़ेंगे हम लोग।
तो आप देख सकते हो ये है पारसनाथ माउंटेन जो कि काफ़ी बड़ा है और इसे Jharkhand का हिमालय भी बोला जाता है। जी हाँ, ये विश्व का एक ऐसा माउंटेन है जो कि जैनों का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल माना जाता है। यहाँ पे आपको पहाड़ियाँ भी दिख रही होगी जिसमें एक टावर लगा हुआ है और उससे जो है बिजली का जो बिजली जो जाती है फैक्ट्रियों में वो है। तो चलिए अब आपको मैं अपने खेतों की तरफ लेके जाता हूँ जहाँ पे हमारी खेती होती है।
तो ये जो है मेरा खेत, इसमें जो है धान के पौधों में काफ़ी पानी भर चुका है और इन पानी को निकालना होगा, नहीं तो ये जो पौधे हैं वो ख़राब हो सकते हैं, पानी में सड़ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जो है इस खेत से पानी को थोड़ा सा निकालेंगे जिससे कि ये पौधे अच्छे से ग्रो कर सकें।
तो ये हो चुका है, अब मैं अपना हाथ धो लेता हूँ।
चलिए मैं एक नज़ारा दिखाता हूँ यहाँ के चारों तरफ खेतों का कि क्या हाल है, इस तरफ के Jharkhand के खेत किस तरह होते हैं। तो वीडियो को बैक करता हूँ कैमरे को और आपको दिखाता हूँ।
फ्रेंड्स देख सकते हो।
यहाँ के यहाँ के खेत किस तरह से है। और ये जो है बैलों से जोता गया है खेत को, और कुछ में जो है ट्रैक्टर का भी यूज़ किया जाता है और कुछ बैलों से जोता जाता है। और ये पारसनाथ माउंटेन जो कि मैंने अभी आपको दिखाया था। और यहाँ पे मेरा खेत है जिसमें कि लगा हुआ है धान, और इसी तरह करके यहाँ पे बहुत सारे खेत है।
तो फ्रेंड्स।
और Vlog जो है आज यहीं तक हो पाएगी क्योंकि शाम होने वाला है और मुझे भी जाना है यहाँ से घर, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत सारे भेड़िए और जो सियार होता है वो घूमते हैं, तो डर तो भाई सबको लगता है। तो चलिए निकलते हैं, ब्लॉग यहीं तक रहता है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।